उधारन चार मोहन ने क्रिशी विकास बैंक में 50,000 रुपए 2 वर्ष के लिए सावधी जमा खाते में जमा किये यदि ब्याज की दर 10% वार्षिक हो तथा ब्याज प्रती 6 माही बाद सयोजित किया जाता हो तो परिपक्वता पर बैंक उसे कितनी धनराशी देगा उधारन चार मोहन ने क्रिशी विकास बैंक में 50,000 रुपए 2 वर्ष के लिए सावधी जमा खाते में जमा किये यदि ब्याज की दर 10% वार्षिक हो तथा ब्याज प्रती 6 माही बाद सयोजित किया जाता हो तो परिपक्वता पर बैंक उसे कितनी राशी देगा हल दिया है मूल्धन दिया है मूल्धन पी बराबर 50,000 रुपए ब्याज की दर प्रश्न अनुसार ब्याज की जो दर है जिसे हम आर से प्रदाशीत करते हैं वह 10 प्रतिशत वार्षिक है 10 प्रतिशत वार्षिक जिसे हम दो से भाग करेंगे तो 5 प्रतिशत हमारे पास अर्द वार्षिक ग्यात हो जाएंगी यह अर्द वार्षिक है तो इस तरह से हमने ब्याज की दर जो है 10 प्रतिशत वार्षिक को अर्द वार्षिक में बतल लिया 10 बटा 2 तो 5 प्रतिशत अर्द वार्षिक समय हमारे पास है समय N से प्रदर्शित होता है बराबर 2 वर्ष अब क्योंकि हम 8 वर्षिक निकाल रहे हैं तो 2 एक वर्ष में 2 छे माही होते हैं 2 वर्ष में हमारे 4 छे माही N जो है समय जो है हमारा N छे माही है तो मिश्रधन मिश्रधन A हमें ग्याद करना है अब हम जानते हैं कि मिश्रधन एक कसूत होता है P कोश्टक में एक धन R बटा 100 की घात N से हम मिश्रधन ग्याद करेंगे तो अतहा मिश्रधन A बराबर हमारा मूल धन है 50,000 एक धन दर है हमारी 5 प्रतिशत अर्दवार्शिक बटा 100 कुश्टक बन और उसकी घात में N है तो N हमने 4, 6 माही निकाला है तो N के स्थान पर हम 4 लिखेंगे उसी तरह से A बराबर 50,000 और यहाँ पर हम 5 और 100 को काटेंगे तो 5 हे कम 5 दूनी 10 यहाँ 20 रा जाएंगा तो हम प्राप्त होंगा कुश्टक में एक धन एक बटा 20 कुश्टक बन की घात 4 या A बराबर 50,000 और जब हम इसका रखुत्तम निकालेंगे तो यह 20 अंश में जाएंगा 20 धने की 21 बटा 20 की घात 4 तो हम A को लिखेंगे A बराबर हमारे पास 50,000 गुणित 21 बटा 20 जो हमारे पास की घात 4 है 21 बटा 20 को हम चार बर गुणा करेंगे 21 बटा 20 गुणित 21 बटा 20 तो गढ़ना करने पर हमें प्राप्त होंगा A बराबर 60,775 रुपए 60,000 A बराबर 60,775 दशमलो 3 एक रुपए इस प्रकार Mohan Ko 2 वर्ष पश्चात परी पक्वता राशी 60,775 दशमलो 3 एक रुपए प्राप्त होगी इस तरह से हमने ज्याद किया कि हमारी जो कुल राशी Mohan को 2 वर्ष पश्चात परीपक्ता राशी जो है वो 60,775 दशमलो 3 एक रुपए प्राप्त होगी यह इस उधारन का हल होगा प्राप्त